हाय फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं हमारा चैनल का नाम IT solution class Chandima tech channel है। मैं हमेशा से क्या है, कोई भी क्लास या कोई भी टेक्निकल वीडियो वो आईटी इक्विपमेंट पे ही लाता हूँ दोस्त। आज मैं आपको server 2008 में डीसी एडीसी बनाना बताऊंगा। ये तो थोड़ा पुराना सर्वर है दोस्त, लेकिन जो अभी लेटेस्ट का server 2019 जो चल रहा है उसमें भी सेम यही रूल फॉलो होंगे। तो मैं आपको क्या-क्या बताऊंगा देखें, जैसा कि ये टॉपिक है installation of window operating system, जिसमें कि server 2008 R2 को कैसे इंस्टॉल करेंगे screenshot के साथ बताएंगे दोस्त। फिर जो इनके क्लाइंट पीसी होगा जिसके अंदर कि आपको विंडोज़ 7 इंस्टॉलेशन हम बताएंगे, लेकिन 10 का भी सेम है। मैं अभी फ़िलहाल इसका क्लास में वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। जब आप कोई कमेंट बॉक्स में लिखेंगे तो मैं server 2019 और विंडो 10 का इंस्टॉलेशन भी screenshot के साथ बता दूंगा। मैं इसमें आपको बताऊंगा दोस्त एक्टिव डायरेक्टरी कैसे बनाना है, आईपी असाइन कैसे करना है, member server, client server, user management क्या होता है, डोमेन यूजर अकाउंट कैसे बनाना है, प्रोफाइल कैसे क्रिएट करना है। ये देखें, ये पूरा मेरा यहाँ तक का क्वेश्चन है, यहाँ तक मैं आपको इसमें बताऊंगा दोस्त। तो आइए देर न करते हुए मैं आज क्लास को स्टार्ट करता हूँ। जैसा देखें फर्स्ट में मैं जैसा बताया था आपको इंस्टॉलेशन ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम, यानी कि ऑपरेटिंग सिस्टम को हम इंस्टॉल कैसे करेंगे। तो आइए मैं देखता हूँ। ये देखिए, सबसे पहले सबसे पहले कंप्यूटर को इंस्टॉलेशन करने के लिए दोस्तों उसका सिस्टम रिक्वायरमेंट का ज़रूरत पड़ता है। तो देखिए 2008 R2 ऑपरेटिंग सिस्टम की डीवीडी हमारे पास होना चाहिए, यानी कि जो सॉफ्टवेयर हम इंस्टॉल कर रहे हैं उसका डीवीडी या अगर पेन ड्राइव से कर रहे हैं तो उसका पेन ड्राइव हमारे पास होना चाहिए दोस्त। ये देखें, सबसे पहले हमको क्या है, बायोस में जाना है। बायोस में जाने के लिए क्या करेंगे, कंप्यूटर को रीस्टार्ट करेंगे। रीस्टार्ट करने के बाद जिस भी की का उसमें बायोस की सेटिंग होगी, किसी में डेल होता है दोस्त, किसी में एफ टू होता है, तो आप उस की को प्रेस करें, ये बायोस में चला जाएगा। बायोस में जाने के बाद फर्स्ट ड्राइव डीवीडी रोम, अगर आप सीडी से इंस्टॉल कर रहे हैं या डीवीडी से इंस्टॉल कर रहे हैं तो डीवीडी रोम दोस्त, एक्सटर्नल यूएसबी ड्राइव से कर रहे हैं तो एक्सटर्नल यूएसबी ड्राइव, और अगर पेन ड्राइव से कर रहे हैं तो pen drive. First boot device उसी को रखना पड़ेगा। उसके बाद बूट डिवाइस करने के बाद एफ टेन की से प्रेस करना है, यस मारना है, कंप्यूटर रीस्टार्ट होगा। फिर वेट करना है, वेट करने के बाद डेस्कटॉप पे आएगा।
कि any key press boot from CD या यूएसबी ड्राइव या एक्सटर्नल डीवीडी राइटर, जिससे आप ओएस इंस्टॉल कर रहे हैं दोस्त, उसका ऑप्शन आएगा। तो आप कोई भी एक की को प्रेस करेंगे <clears throat> तो क्या है वो, उससे सॉफ्टवेयर बूट हो जाएगा। सीडी अगर डीवीडी से कर रहे हैं तो अगर मान लो इंटरनल डीवीडी राइटर से कर रहे हैं तो इंटरनल डीवीडी राइटर से बूट हो जाएगा। एक्सटर्नल यूएसबी ड्राइव से कर रहे हैं तो यूएसबी ड्राइव बूट हो जाएगा। अगर पेन ड्राइव से कर रहे हैं तो पेन ड्राइव हो जाएगा। उसके बाद ये देखिए ऐसा डेस्कटॉप आएगा। तो मैं फ़िलहाल आपको सीडी डीवीडी से करके स्क्रीनशॉट जो मेरे पास है दोस्त वो डीवीडी का है। ये देखिए ऐसा स्क्रीन आएगा आपके पास। स्क्रीन आने के बाद फिर एक कोई एक की को प्रेस करें तो कॉपी फाइल लिखाएगा, ऐसे ये वाला डेस्कटॉप आएगा। इस डेस्कटॉप आने के बाद ये देखिए इस टाइप का मैसेज आएगा। अब इसके अंदर तीन ऑप्शन है दोस्त, एक language of installation, time and current format, keyboard input method. तो आप लैंग्वेज में तो इंग्लिश रखेंगे दोस्त, नीचे वाले में आप इंग्लिश यूनाइटेड स्टेट भी रख सकते हैं और इंग्लिश इंडिया भी रख सकते हैं। कीबोर्ड टाइप में यूएस रखें और नेक्स्ट कर दें। नेक्स्ट करने के बाद देखिए इस टाइप का लोगो आएगा। उसके बाद आने के बाद मिडिल वाले पे आपको इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करना है। इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करने के बाद आपके पास सेम ये अपीयर होगा। तो आप यहाँ पे प्रोडक्ट की, जो कंप्यूटर का सीडी के ऊपर प्रोडक्ट की दिया होगा दोस्त, इस की को इसके अंदर फिल करें। और अगर नहीं भी फिल करेंगे तो बिना की का भी इंस्टॉल कर सकते हैं। मैं बाद में आपको एक वीडियो बताऊंगा कि जब आप सर्वर डाल लें तो उसके बाद उसमें की डाल के रजिस्टर कैसे करेंगे। अभी फ़िलहाल इंस्टॉलेशन देखें, यहाँ पे भी की डाल सकते हैं, नहीं तो आप इसको नेक्स्ट भी कर सकते हैं, विदाउट की का भी ये ले लेगा। उसके बाद यस, यह बोलेगा I want to product key now, तो यस करना है, नहीं है तो फिर इसमें कर देना है। उसके बाद देखें दोस्त, करने के बाद ये आपको इस प्रकार का सीनेरियो आएगा। इसमें दोस्त देखिए बहुत कुछ आएगा, server 2008 standard full installation, enterprises. तो दोस्त इंटरप्राइजेज या स्टैंडर्ड दोनों में से कोई आप एक करें, ये दोनों में फ्यूचर अच्छा होता है। तो अभी फ़िलहाल मैं आपको इंटरप्राइजेज पे बता रहा हूँ, तो आप इंटरप्राइजेज को सिलेक्ट करें और ओके कर दें। ऐसे जो आपको रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से आप इसमें सेलेक्ट कर सकते हैं। और इसका राइट साइड में इसमें दिखने रहा है दोस्त, बाकी विंडो में शो करता है। अगर एक्स एटी सिक्स लिखा रहे तो समझिएगा वो थर्टी टू बिट का है, और अगर एक्स सिक्सटी फोर लिखा रहे तो समझिए वो सिक्सटी फोर बिट का है। तो जिस हिसाब से आपका मदरबोर्ड अलाउ करता है, अगर मदरबोर्ड आपका सिक्सटी फोर बिट का है तो सिक्सटी फोर बिट वाला सिलेक्ट कीजिए, अगर थर्टी टू का है तो एक्स एट्टी सिक्स वाला सिलेक्ट कीजिए। आइए नेक्स्ट में चलिए। उसके बाद ये ऐसा आ जाएगा डेस्कटॉप। तो इसके अंदर क्या है, जो कोई भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल जब हम कहीं पे करते हैं दोस्त, उसका कुछ यूजर लाइसेंस होता है। तो ये देखिए उनका लाइसेंस टर्म है, लाइसेंस एग्रीमेंट है दोस्त, इसको ऐसे करना ही पड़ेगा आपको, स्क्रॉल करके पढ़ भी सकते हैं। फिर नेक्स्ट, नेक्स्ट करने के बाद ये दो ऑप्शन आएंगे दोस्त। पहला में है अपग्रेड, नीचे है कस्टम। तो अपग्रेड हम तब करते हैं दोस्त जब हमको कोई लोअर वर्जन से हायर वर्जन में, जैसे मान लो हमारे पास, मैं विंडो की बात करता हूँ कि मेरे पास विंडो सेवन है, उसको टेन बनाना है, तो अगर टेन की सीडी डालेंगे और अपग्रेड वाला करेंगे तो सेवन से टेन में अपग्रेड कर देगा। लेकिन हमें क्या है, फ्रेश इंस्टॉलेशन करना है, तो हम नीचे वाले को क्लिक करेंगे, कस्टम को। चलिए उसके बाद नेक्स्ट बढ़ते हैं। अब यहाँ पे देखिए दोस्त, यहाँ पे करने के बाद हमारा total hard disk sixteen G B का है, लेकिन आज के डेट में कोई सिक्सटीन जी बी का हार्ड डिस्क नहीं होगा दोस्त, पाँच सौ जी बी का होगा या वन टी बी का होगा। तो यहाँ पे आपको क्या है, पूरा ड्राइव शो करेगा। तो शो करने के बाद पहले सबसे पहले क्या करें, ड्राइव ऑप्शन पे क्लिक करें दोस्त। ये देखें, ड्राइव ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद ये देखें, ड्राइव ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद न्यू का ऑप्शन आएगा, न्यू पे क्लिक करें। फिर अगर मान लो आपको दो पार्टीशन बनाने हैं दोस्त, तो जितना एम बी वहाँ शो करेगा उससे हाफ हाफ करके आप यहाँ तीन पार्टीशन भी बना सकते हैं, चार पार्टीशन भी बना सकते हैं। लेकिन यहाँ सिक्सटीन जी बी का है तो एक ही पार्टीशन में बनाया हूँ। इस पर क्लिक करके न्यू पे क्लिक करना है। न्यू पे क्लिक करने के बाद ये एम बी शो करेगा। जैसे अभी पंद्रह हज़ार शो किया दोस्त, अगर ये बत्तीस जी बी का होता तो ये तीस हज़ार शो करता। अगर ये और ज़्यादा का होता तो जैसे मान लो इसमें हमको आठ आठ जी बी का बनाना है तो पंद्रह हज़ार लिखा है, पंद्रह हज़ार का आधा कितना होगा, साढ़े सात हज़ार। तो आप साढ़े सात हज़ार करके अप्लाई कर देंगे तो आठ जी बी का एक ऊपर बना देगा और आठ जी बी का एक नीचे बना देगा। नीचे वाले पे फिर क्लिक करके न्यू पे अप्लाई कर देंगे तो दोनों आठ आठ जी बी का बन जाएगा दोस्त। तो देखिए हम एक ही फ़िलहाल बनाए हैं। देखिए एक इसमें क्या है, एक चौदह जी बी का बन गया, एक अनलोकेटेड लिख दिया। तो ऊपर वाला जब बनाने के बाद फिर इसको फॉर्मेट भी क्लिक करना है दोस्त, फॉर्मेट करना है, फॉर्मेट पे क्लिक करना है। फॉर्मेट करने के बाद उस पर सेलेक्ट करना है जिसमें भी विंडो डालना है। जैसे ऊपर वाले में हमको विंडो डालना है तो ऊपर वाले को सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट क्लिक कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद ये वाला डेस्कटॉप आपका आ जाएगा, इसमें कॉपी फाइल और ये करके आ जाएगा और विंडो इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, फिर कुछ टाइम वेट करने के बाद ये ऐसा वाला मैसेज आएगा, फिर बोलेगा रीस्टार्ट नाउ, या नहीं तो नाइन सेकेंड में खुद ही रीस्टार्ट हो जाएगा। तो आप रीस्टार्ट नाउ पे भी क्लिक कर दें। क्लिक करने के बाद फिर ये वाले लोगो आएंगे। यहाँ पे दोस्त टाइम लगेगा, मैं स्क्रीनशॉट की मदद से आपको बता रहा हूँ, बट तकरीबन सीडी से डालेंगे तो बीस तीस मिनट लगेगा दोस्त, पेन ड्राइव से डालेंगे तो फिर भी पंद्रह बीस मिनट लगेगा, सीडी से डालेंगे तो आधा घंटा एक घंटा डिपेंड अपॉन सिस्टम लग सकता है। फिर देखिए नेक्स्ट आपका इस प्रकार का लोगो आ जाएगा। क्लिक ओके करना है। ये पूछेगा कि मतलब मस्ट भी, मतलब पहले बोलेगा कि your user password must be change before log in the first system, मतलब सर्वर जब भी इंस्टॉल होता है तो बोलेगा कि पासवर्ड आपको चेंज ही करना पड़ेगा। तो आप ओके करना है। ओके करने के बाद आप कोई भी पासवर्ड दे देते हो जो आपको अच्छा लगता है। पासवर्ड देने के बाद ओके कर दें।
ओके करने के बाद पासवर्ड चेंज का मैसेज देगा और ओके कर दें। फिर प्रिपरेशन योर डेस्कटॉप आएगा और आपका ये सर्वर इंस्टॉल हो गया। ये सॉफ्टवेयर का ये लोगो आ जाएगा और ये सर्वर इंस्टॉल हो गया। अब नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं बताऊंगा installation of Windows seven operating system. आ, चाहे आपके पास दोस्त सेवन ऑपरेटिंग सिस्टम हो या विंडो टेन हो या server 2019 हो, प्रोसेस सबका सेम ही है दोस्त। तो ऐसा नहीं समझे कि मैं आपको ओल्ड पे बता रहा हूँ। अगर आप मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे तो मैं पक्का आपको server 2019 का इंस्टॉलेशन भी बता दूंगा और मैं विंडो टेन का भी स्क्रीनशॉट के साथ बता दूंगा। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगता है मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you, धन्यवाद।